नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Ranchi सेंट जेवियर्स कॉलेज की बस सिक्किम में दुर्घटनाग्रस्त, 25 स्टूडेंट घायल। Ranchi के सेंट जेवियर्स कॉलेज की बस सिक्किम के सात माइल तादोंग में दुर्घटनाग्रस्त हुई है। दुर्घटना में 25 विद्यार्थी घायल हो गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार बस मंगलवार को सुबह विद्यार्थियों को लेकर Jharkhand लौट रही थी। इसी दौरान राष्ट्रीय राजमार्ग 10 अंतर्गत सात माइल में बस पलट गई। दुर्घटना के बाद मौके पर सिक्किम पुलिस तुरंत पहुँच गई और राहत व बचाव का कार्य शुरू कर दिया गया। घायल विद्यार्थियों को पाँच माइल स्थित सेंट्रल रेफरल हॉस्पिटल अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती किया गया है। जानकारी के अनुसार Ranchi से विद्यार्थी की तीन बस आई थी। इसी में से एक बस गंगटोक के राष्ट्रीय राजमार्ग 10 अंतर्गत सात माइल में पलट गई। बता दें कि सोमवार रात से ही उत्तर बंगाल व सिक्किम में भारी बारिश हो रही है। बारिश में कई जगह लैंड स्टाइल हुई है। इसी में फंसकर गंगटोक में वापस Ranchi लौट रही बस पलट गई। Jharkhand में धीरे धीरे स्थापित हो रहे मानसून की गतिविधि के बीच बुधवार और गुरुवार को राज्य के उत्तरी एवं समीप के मध्य भाग में कुछ जगहों पर भारी बारिश हो सकती है। इसको लेकर मौसम केंद्र की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं इन दो दिनों में राज्य में कुछ जगहों पर मेघ गर्जन और वज्रपात को लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी हुआ है। मौसम केंद्र के वैज्ञानिक के अनुसार अभी पूर्व से पश्चिम भाग में टर्फ लाइन बना हुआ है, जो Jharkhand से होकर गुजर रहा है। छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति शीघ्र। Jharkhand सरकार के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने मंगलवार को कहा है कि सरकार छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति शीघ्र करने वाली है। इसकी कवायद चल रही है। रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। साठ हजार शिक्षकों के पद सृजन का प्रस्ताव कार्मिक व वित्त विभाग को भेजा गया है। इसके अलावा 125 माध्यमिक विद्यालयों को प्लस टू में उत्क्रमित करने की तैयारी चल रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि उच्च प्राथमिक विद्यालयों को माध्यमिक विद्यालयों में उत्क्रमित करने का भी प्रस्ताव सभी जिलों से मांगा गया है। तेरह जिलों से प्रस्ताव आ भी गया है। विभागीय पदाधिकारियों को इन जिलों में ही प्रस्ताव के अनुसार विद्यालयों के अपग्रेड करने का आदेश दे दिया गया है। स्थानीय नीति आधारित नियोजन नीति बने। सरायकेला खरसावां जिले के खरसावां प्रखंड के गोपालपुर गांव में महाजुटान का आयोजन किया गया। इस महाजुटान का आयोजन झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति ने किया था। कार्यक्रम में मुख्य वक्ता के रूप में जयराम महतो उपस्थित थे। उन्होंने मुख्य रूप से खतियान आधारित स्थानीय व नियोजन नीति लागू करने पर जोर दिया।
उन्होंने कहा कि स्थानीय नीति के आधार पर ही नियोजन नीति बने। Jharkhand के नौकरियों पर पहला अधिकार झारखंडियों का है। उन्होंने कहा कि Jharkhand पूर्ण राज्य है, यहाँ पहला हक झारखंडियों का है। जयराम महतो ने कहा कि हमारी लड़ाई संवैधानिक है, नीति संगत है। यह लड़ाई तब तक चलेगी जब तक झारखंडियों की रक्षा कवच स्थानीय नीति न बन जाए। सरकारी स्कूलों में नया सत्र एक जुलाई से। सरकारी स्कूलों में नया सत्र एक जुलाई से शुरू होगा। बता दें कि कोरोना को लेकर स्कूलों के बंद रहने के कारण सत्र की अवधि जून तक बढ़ा दी गई थी। स्कूल से बाहर रह रहे बच्चों के सरकारी स्कूलों में नामांकन के लिए एक से पंद्रह जुलाई से विशेष अभियान चलाया जाएगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की निदेशक किरण कुमारी पासी ने इसे लेकर सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों व जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश जारी कर दिए हैं। राज्य परियोजना निदेशक ने निर्देश में कहा है कि नई राष्ट्रीय नीति, शिक्षा नीति में बच्चों के शत प्रतिशत नामांकन का संकल्प लिया गया है। कोरोना के बाद स्कूलों को फिर से खोलने पर बच्चों की उपस्थिति बढ़ाने, नए नामांकन तथा स्कूल से बाहर रहने वाले बच्चों के नामांकन हेतु पाँच अप्रैल से चार मई तक स्कूल लौटे अभियान चलाया गया था। देवघर त्रिकूट रोपवे हादसे की जांच शुरू। 10 अप्रैल को हुए देवघर त्रिकूट रोपवे हादसे की जांच के लिए कमेटी गठन के सत्रहवें दिन उच्च स्तरीय टीम ने जांच शुरू कर दी है। मंगलवार को वित्त विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह के नेतृत्व में टीम त्रिकूट रोपवे पहुंची। टीम में उनके साथ पर्यटन सचिव अमिताभ कौशल, निदेशक Rahul Kumar Sinha, director of mines and safety Ratnakar Sunki और ropeway national highway logistic management limited के एडवाइजर एनसी श्रीवास्तव उपस्थित थे। परिवार नियोजन कार्यक्रम में पुरुषों की भागीदारी घटी। Jharkhand में परिवार नियोजन कार्यक्रम महिलाओं के कंधे पर ही टिका है, क्योंकि इस अभियान में उनकी हिस्सेदारी सबसे ज़्यादा है। वहीं पुरुष नसबंदी में रुचि नहीं दिखा रहे, जिससे इनकी संख्या नगण्य है। स्वास्थ्य विभाग से मिले आंकड़े के अनुसार वर्ष 2021-22 में राज्य के मात्र बारह पुरुषों ने नसबंदी कराई है। वहीं चौरानवे हज़ार सत्ताईस महिलाओं ने बंध्याकरण कराया है। पिछले साल की तुलना में पुरुषों में यह आंकड़ा घटा है, जबकि महिलाओं में बढ़ा है। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में सीएम Hemant ने मांगा समय। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में चुनाव आयोग से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से बहस करने के लिए समय मांगा गया। इससे पूर्व सीएम श्री सोरेन की ओर से पेश वकीलों ने पक्ष रखा। इस मामले में करीब दो घंटे से अधिक सुनवाई हुई, लेकिन सुनवाई पूरी नहीं होने पर बहस के लिए अतिरिक्त समय की मांग की गई। अब आयोग दलीय पेश करने की नई तारीख तय करेगा। दूसरी ओर dumka विधायक बसंत सोरेन की सदस्यता के मामले में निर्वाचन आयोग द्वारा निर्धारित सुनवाई की तारीख 29 जून से बढ़ाकर आगामी 15 जुलाई 2022 कर दी गई है।
पुरानी पेंशन को लेकर सरकार कर रही तैयारी। हेमंत सोरेन की सरकार सरकारी कर्मचारियों के भविष्य को लेकर बड़ी तैयारी कर रही है। राज्य सरकार ने कहा है कि राज्य के कर्मियों को ओल्ड पेंशन स्कीम का लाभ मिलेगा। बीते दिनों मोराबादी फुटबॉल स्टेडियम में आयोजित पेंशन जयघोष महासम्मेलन को संबोधित करते हुए उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि राज्य सरकार सामाजिक सुरक्षा को लेकर गंभीर है। यहाँ के कर्मचारियों को ओल्ड पेंशन स्कीम का लाभ दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि मैं इसे लेकर आश्वस्त हूँ। तड़ित चालक बारिश में वज्रपात से करता है बचाव। बारिश के मौसम में बिजली गिरने की समस्याएँ आम हो जाती है। ऐसे में घर की छत या स्कूल भवनों में तड़ित चालक लगवाया जाता है, जिससे कि इस हादसे से बचा जा सके। ऐसे में आम लोगों के मन में ये सवाल उठता है कि तड़ित चालक क्या है। दरअसल ये एक ऐसा यंत्र है जो कॉपर का बना होता है। इसे हमेशा घर के छत पर लगवाया जाता है। तारों के द्वारा इसकी अर्थिंग कर जमीन में गाड़ दिया जाता है। ये ऊपर से थोड़ा पतला और नीचे से मोटा होता है। इससे ज़्यादा पावर करंट भी सीधे ज़मीन में चला जाता है। यही कारण है कि खतरा काफ़ी कम हो जाता है। आईएएस पूजा की जमानत पर सुनवाई 4 जुलाई को। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में फंसी Jharkhand की निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की जमानत याचिका पर ईडी की विशेष अदालत में सुनवाई हुई। अब इस केस की अगली सुनवाई 4 जुलाई को होगी। ये आवेदन उनके अधिवक्ता विश्वजीत मुखर्जी के माध्यम से दाखिल किया गया था। श्री मुखर्जी ने बताया कि जमानत याचिका पर सुनवाई हुई, जिसके बाद ईडी की विशेष अदालत ने अगली सुनवाई के लिए 4 जुलाई की तिथि निर्धारित की है। वन विभाग से एनओसी नहीं मिलने के कारण ग्रिड व ट्रांसमिशन का काम फंसा। वन विभाग से एनओसी नहीं मिलने के कारण राज्य में पाँच ग्रिड सब स्टेशन और पंद्रह ट्रांसमिशन लाइन का निर्माण बाधित है। किसी न किसी कारणवश काम रुका पड़ा है। निर्माण के बाद राज्य के हजारीबाग, कोडरमा, चतरा, रामगढ़, गिरिडीह, धनबाद व बोकारो जिले को ग्रिड और ट्रांसमिशन लाइन का लाभ मिलेगा। राज्य की लगभग एक पॉइंट एक आठ करोड़ की आबादी प्रत्यक्ष रूप से बिजली की इन आधारभूत संरचनाओं के बनने से लाभान्वित होंगी। बोकारो निवासी नायक सूबेदार अमरेंद्र कुमार लापता। इकहत्तर राजपूत बटालियन के नायक सूबेदार अमरेंद्र कुमार लापता हैं। बोकारो निवासी श्री कुमार चार सौ सत्तावन फील्ड हॉस्पिटल ऐजवाल मणिपुर में पोस्टेड हैं। यहीं से वो लापता हैं। लापता की सूचना सेना की ओर से परिजनों को दी गई है। सूचना मिलते ही परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं सेना की श्री कुमार की खोजबीन के लिए सर्च ऑपरेशन जारी रहने की बात कही गई है। साथ ही जल्द उन्हें ढूंढ लेने का आश्वासन दिया है।
Jharkhand में बालू उठाव बंद होने से हजारों मजदूर बेरोजगार। Jharkhand की हेमंत सरकार के निर्देश के बाद नदी घाट से बालू का उठाव बंद है। वहीं अवैध रूप से चल रहे क्रेशर पर भी कार्रवाई हो रही है। इसके कारण बालू और गिट्टी की कमी होने लगी है। बालू गिट्टी के कमी के कारण निर्माण कार्य प्रभावित हो रहा है। बालू गिट्टी का उठाव करने वाले ट्रैक्टर का पहिया थम गया है। वहीं सैकड़ों मजदूर बेरोजगार हो गए हैं। देवघर एयरपोर्ट में फ्लाइट का फाइनल कैलिब्रेशन। देवघर एयरपोर्ट के उद्घाटन से पहले नौ सीटर फ्लाइट का कैलिब्रेशन किया गया। दिल्ली के सफदरगंज से आई फ्लाइट ने करीब दो घंटे तक देवघर एयरपोर्ट के रनवे में सभी टेक्निकल पॉइंट का कैलिब्रेशन किया। इस दौरान फ्लाइट के टेक ऑफ और लैंडिंग का अप्रोच का कैलिब्रेशन और एयरपोर्ट का ओरिएंटेशन समेत दोनों छोर से एयर ट्रैफिक डिस्टेंस का आकलन किया गया। गिरिडीह में कुएँ की सफाई के दौरान जहरीली गैस का रिसाव से चार मजदूरों की मौत। Jharkhand के गिरिडीह में बड़ा हादसा हुआ है। जहरीली गैस के रिसाव से चार मजदूरों की मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि गिरिडीह जिले के देवरी थाना क्षेत्र के बरवा बांध में कुएँ की सफाई कराई जा रही थी। इसी दौरान जहरीली गैस का रिसाव होने लगा। इससे चार मजदूर बेहोश हो गए। बेहोश हुए मजदूरों को किसी तरह से कुएँ से निकाला गया और इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया। अस्पताल में डॉक्टरों ने तीन मजदूरों को मृत घोषित कर दिया, जबकि एक मजदूर बेहोश था। इसे एडमिट कराया गया। इलाज के दौरान इसकी भी मौत हो गई। बोकारो में खुलेगा संस्कृत विद्यालय। बोकारो के कोदवाडीह चंद्रपुरा पथ का चौड़ीकरण, मजबूतीकरण एवं पुनर्निर्माण कार्य का शिलान्यास शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो, बोकारो जिला परिषद अध्यक्ष सुनीता देवी एवं प्रमुख पूनम देवी ने किया। इसका निर्माण कार्य सैंतीस करोड़ छत्तीस लाख रुपए से किया जाएगा। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि जल्द ही नवाडीह में टीचर ट्रेनिंग, तारा रानी में नर्स ट्रेनिंग एवं नर्रा में संस्कृत विद्यालय खुलेगा। यहाँ के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा एवं तकनीकी शिक्षा के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा। जुलाई में सत्रह दिनों तक बंद रहेंगे बैंक, सिर्फ तेरह दिन काम। भारतीय रिजर्व बैंक के छुट्टियों के कैलेंडर के अनुसार जुलाई 2022 के महीने में बैंक कुल सत्रह दिन बंद रहेंगे। सरकारी और निजी सभी बैंकों द्वारा राजपत्रित छुट्टियाँ मनाई जाती है। इसके अतिरिक्त रविवार और सभी वैधानिक छुट्टियों पर बैंक बंद रहते हैं। इसके अलावा हर महीने के दूसरे और चौथे शनिवार को भी बैंक बंद रहते हैं। बता दें, जुलाई के महीने में पूरे देश में कई क्षेत्रीय त्यौहार मनाए जाते हैं। नतीजतन स्थानीय कैलेंडर के अनुसार राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में बैंक छुट्टियों पर सत्रह दिनों तक बंद रहेंगे।
रांची हिंसा के पोस्टर लगाने पर एसएसपी ने नहीं दिया सरकार को जवाब। रांची मेन रोड में 10 जून को जुमे की नमाज के बाद भड़की हिंसा में गोली चलने से मारे एक युवक मोहम्मद साहिल के रिश्तेदार अब तक जांच समिति के सामने उपस्थित नहीं हो सके हैं। बता दें, राज्य सरकार के आदेश पर पूरे मामले की जांच के लिए गठित आपदा सचिव डॉक्टर अमिताभ कौशल व एडीजी अभियान संजय लाटकर की दो सदस्यीय उच्च स्तरीय संयुक्त जांच समिति ने मोहम्मद साहिल के परिजन व अन्य रिश्तेदारों को पूछताछ के लिए बुलाया था। इसके लिए जांच समिति ने 26 जून को रांची के एसएसपी को पत्र लिखकर मोहम्मद साहिल के परिजन व रिश्तेदारों को जांच समिति के सामने उपस्थित कराने को कहा था, लेकिन रिश्तेदारों ने जांच समिति के सामने जाने से इनकार कर दिया है। Jharkhand में तेरह पत्थर खदानों की लगी बोली। Jharkhand में लंबे समय के बाद पत्थर खदानों को खुली बोली के माध्यम से नीलामी किया जा रहा है और इनके परिणाम अभी तक राज्य सरकार के लिए सुखद ही रहे हैं। बता दें, दो दिनों में तेरह पत्थर खदानों की नीलामी हो चुकी है और आने वाले दो दिनों में एक दर्जन खदानों की नीलामी होने के आसार हैं। उद्योग विभाग कुल 28 खदानों को नीलामी करने की तैयारी कर चुका है। खुली बोली का असर यह है कि कई खदान पहले से कहीं अधिक बोली लगाकर बिके हैं। वहीं सबसे महंगी बोली बेगुनिया पत्थर खदान के लिए लगाई गई है। डिजिटल लर्निंग में Jharkhand पिछड़ी। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स को लेकर जारी जिलों की रिपोर्ट में Jharkhand के छह जिलों ने ग्रेडिंग में उत्तम स्थान हासिल किया है। इनमें हजारीबाग, धनबाद, रामगढ़, रांची, सरायकेला, खरसावां व चतरा शामिल हैं। बता दें, इनमें हजारीबाग सबसे अव्वल रहा है। उत्तम से बेहतर ग्रेड में दक्ष, उत्कर्ष व अति उत्तम में Jharkhand का एक भी जिला शामिल नहीं हो पाया है। जिलों की यह रिपोर्ट वर्ष 18-19 तथा 19-20 के लिए संयुक्त रूप से UDISE plus national achievement survey तथा जिलों द्वारा उपलब्ध कराए गए डाटा के आधार पर की गई है। सहायक अभियंता नियुक्ति मामले में बुधवार को फैसला। सहायक अभियंता नियुक्ति मामले में साक्षात्कार में अढ़ाई गुना से कम अभ्यर्थियों को बुलाए जाने के मामले में Jharkhand हाई कोर्ट आज अपना फैसला सुनाएगी। 16 जून को सभी पक्षों की बहस पूरी होने के बाद अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। यह मामला जस्टिस राजेश कुमार की अदालत में मामला सूचीबद्ध है। सहायक अभियंता नियुक्ति को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सभी पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। बच्चों के साथ मारपीट करने वाला आरोपित हेडमास्टर बबन दास निलंबित।
विद्यार्थियों के साथ मारपीट तथा गाली गलौज करने के आरोपित बन्ना उच्च विद्यालय के प्रधानाध्यापक बबन दास को जिला शिक्षा पदाधिकारी कुमार मयंक भूषण द्वारा तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। विदित हो कि विगत शनिवार को विद्यालय के विद्यार्थियों द्वारा प्रधानाध्यापक के खिलाफ मारपीट तथा गाली गलौज करने की शिकायत उपायुक्त, जिला शिक्षा पदाधिकारी तथा मेराल थाने में की गई थी। गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्त होंगे शिक्षक। Jharkhand सरकार शिक्षकों को गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्त करने को लेकर गंभीर है। इसे लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने विभिन्न शिक्षक संघों के प्रतिनिधियों के साथ दूसरे राउंड की बैठक करेंगे। अभी इसकी तिथि घोषित नहीं की गई है। इसमें शिक्षकों की गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्त करने को लेकर निर्णय हो सकता है। शिक्षा मंत्री के आवास पर होने वाली बैठक में विभागीय पदाधिकारी भी शामिल होंगे। शिक्षा मंत्री शिक्षकों को मध्याह्न भोजन के कार्यों से मुक्त कराने का आश्वासन पहले ही दे चुके हैं। संभावना जताई जा रही है कि इस मामले में मंत्री जगरनाथ महतो बैठक के बाद विधिवत घोषणा करेंगे। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर बढ़ेगी सुविधाएँ। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के विस्तारीकरण को लेकर Jharkhand सरकार और airport authority of India Birsa Munda airport Ranchi के बीच एक एमओयू हुआ है। सोमवार 27 जून को हुए इस एमओयू के तहत Jharkhand सरकार की ओर से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को तीन सौ तीन पॉइंट छः दो एकड़ जमीन उपलब्ध कराएगी। इसके लिए राज्य सरकार की ओर से जमीन के अधिग्रहण की पूरी प्रक्रिया कर ली गई है। Jharkhand सरकार की ओर से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट प्रबंधन को यह जमीन 30 वर्षों के लॉन्ग टर्म लीज पर दी गई है। दरअसल जमीन अधिग्रहण का यह पूरा मामला 2008 से ही लंबित था। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।